जय माता रानी दोस्तों, Neeta Vikram परिवार में आप सबका स्वागत है। अक्सर आप सब यह सुनते रहते हैं कि होलिका अष्टक लग गया है, अब कोई भी शुभ कार्य मत करो। ऐसे में हम लोग हमेशा डर के साए में आ जाते हैं कि क्या सावधानी रखें, कहीं कोई जादू टोना टोटका तो नहीं हो रहा, और ऐसा क्या करें कि हमारे जीवन में चल रही मुसीबत दूर हो जाए। हिंदू धर्म में सभी त्योहारों का अत्यधिक महत्व होता है, जिसमें होलिका या होली का बहुत ही अधिक महत्व होता है। इस समय में करे हुए कार्यों से पूरे वर्ष भर हमें सफलता मिलती रहती है और जीवन में अच्छे बदलाव भी आते हैं। इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ होलिका अष्टक के दिनों में हमें ऐसे कौन से काम करने चाहिए जिनसे कि पूरा साल भर हमें लाभ हो, हम उन्नति कर सकें और जीवन में रुकावटें और बाधाएं ना आएं। तो दोस्तों आज का वीडियो शुरू करूं उसके पहले ही आप इस वीडियो को लाइक कर दें यदि आप पहले से Neeta Vikram चैनल पे जुड़े हुए हैं, और यदि आज आप पहली बार यह वीडियो देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मैं हूं आपकी एस्ट्रो दीदी Neeta Vikram. दोस्तों होलिका अष्टक का समय होली के आठ दिन पहले शुरू हो जाता है। वर्ष 2022 में होलिका अष्टक आज के दिन यानी 10 मार्च 2022 की तारीख से शुरू होंगे और होलिका अष्टक की समाप्ति 17 मार्च 2022 होलिका दहन के बाद होती है। यानी दोस्तों एक तरह से माना जाए तो 17 मार्च पूरे रात तक जब तक होलिका दहन नहीं हो जाता तब तक होलिका अष्टक लगा ही रहता है। होलिका अष्टक होलिका दहन के पहले के आठ दिन होते हैं। ऐसा माना जाता है हमारे सौरमंडल में जितने भी ग्रह हैं, चंद्र देवता, सूर्य देवता, मंगल देवता, बुध देवता, शनि देवता, जो हमें हमारे कर्मों के फल देते हैं, इस समय में वह उग्र स्थिति में रहते हैं, उनमें बहुत बड़े बदलाव आते रहते हैं। वैसे भी इस समय आप देखेंगे कई सारे ग्रह एक ही राशि में इकट्ठे हो रखे हैं, जिसके कारण हमें सावधानी बरतनी चाहिए। होलिका अष्टक के समय पे कोई भी ऐसा कार्य जो मनुष्य अपने जीवन के लिए करते हैं वो उन्हें नहीं करना चाहिए। जैसे कि हम अपना घर परिवार बढ़ाने के लिए शादी करते हैं, किसी सुरक्षित जगह पर रहने के लिए हम घर का निर्माण करते हैं, या अपने बच्चों के जीवन को अच्छा करने के लिए शुभ संस्कार जैसे कि मुंडन, कंछेदन इत्यादि करा जाता है। तो ऐसे में होलिका अष्टक जब लग जाते हैं तब इन सभी कार्यों को नहीं करना चाहिए। ऐसा माना जाता है, कई जगह इस प्रकार बताया जाता है कि इन आठ दिनों में हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को कई प्रकार से प्रताड़नाएं दी थीं, जिसके कारण उन्हें बहुत कष्ट सहना पड़ा था। तो उसी प्रकार की वाइब्रेशन हमारे एटमॉस्फेयर में रहती है, जिसके कारण थोड़ी हमें नेगेटिविटी सी महसूस होती है। इसलिए होलिका अष्टक में हमें कोई कार्य नहीं करने चाहिए। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं, यदि हम चाहते हैं कि पूरे साल भर हमारे जीवन में तरक्की आए, हमारे जीवन में सुख आए, हमारे जीवन में धन आए, तब हमें होलिका अष्टक से क्या करना चाहिए।
दोस्तों, आप सब प्रभु पे या ईश्वर पे तो विश्वास करते ही हैं। ईश्वर ये कहते हैं कि हमें प्रेम के साथ रहना चाहिए और होली प्यार भरा एक त्यौहार होता है। इस समय में राधा कृष्ण का पूजन करने से आपको भक्ति की प्राप्ति अवश्य होती है। तो होलिका अष्टक जब लग जाए, इसके बाद आपको प्रभु भक्ति ज़रूर कर लेनी चाहिए। और दोस्तों, प्रभु भक्ति करने वाले लोग स्वार्थी तो किसी हाल में ही नहीं होते। आप देख रहे हैं ना, होली में भीगे हुए इंसान के रंग रूप को देख के कोई ये नहीं कह सकता कि ये अमीर है, ये गरीब है, या किसी भी व्यक्ति की विशेषताएं बताना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में दोस्तों, हमें अपने कार्यों में सफलता प्राप्त करने के लिए केवल अपने लिए तो दोस्तों जीवन में सभी कार्य करते हैं, पर आपको होलिका अष्टक के समय के दौरान नित्य दान पुण्य ज़रूर करना चाहिए या दूसरों के हित के लिए कार्य करना चाहिए। दोस्तों, जब भी हम कोई कार्य दूसरों के हित के लिए करते हैं, इसे परमार्थ कहते हैं। और जिस इंसान के जीवन में परमार्थ होता है, यानी दूसरों का हित करने की इच्छा होती है, उसका हित स्वयं भगवान करते हैं। आप देखिए, ये बात बहुत ही गहरी है, क्योंकि अगर आप भी इस समय में ये सोचें कि मैं किस प्रकार से इस दुनिया के, इस यूनिवर्स के, इस ब्रह्मांड के काम आ सकता हूँ, और आप वो काम करें जो काम करने के लिए ईश्वर ने आपको भेजा है, तो आप देखेंगे कि आपकी सफलता केवल एक दो गुना नहीं, सौ दो सौ गुना होगी। जो लोग अपने जीवन में केवल अपनी तकलीफ़ों का रोना रोते रहते हैं, हर वक्त परेशान रहते हैं, दुखी रहते हैं, आप देखेंगे उनकी मदद करने कोई नहीं आता और उनके जीवन से बुरा समय भी आसानी से नहीं जाता है। तो आज दोस्तों आप ये बात गांठ बांध लें कि अब मुझे कुछ ऐसा बदलाव करना है जिससे मैं केवल अपना ही नहीं, अपने आसपास के लोगों का भी जीवन बदलूंगा। आपको कर्मठता अपने शरीर में लेके आनी है, आलस्य को दूर भगाना है, क्योंकि अब दोस्तों सर्दी के दिन चले गए हैं और आपको सुबह के समय जल्दी उठना है, सूर्य देव को जल देना है। हो सके तो दोस्तों अब आपको एक नियम बनाना चाहिए कि मैं रोज़ या तो मंदिर जाके भगवान के दर्शन करूंगा, या तो फिर सुबह सात बजे के आसपास यदि आपने अपने घर में शिवलिंग रखा है तो उसका नित्य जल अभिषेक करूंगा। आपको दोस्तों यह उपाय भले ही सुनने में छोटे से लग रहे होंगे, पर जिन लोगों ने इन उपायों को करा है उनके जीवन में लंबे समय से चल रही दरिद्रता का नाश हुआ है। यह जो शिवलिंग का उपाय मैं आपको बता रही हूँ ये सौ टका काम करता है, इसमें एक रत्ती भी संशय नहीं है। जिन लोगों को कोई भी उपाय करने में संशय होता है, उन्हें ऐसा लगता है कि उपाय शायद काम करे न करे, उन्हें उपाय करने ही नहीं चाहिए, क्योंकि उन्हें उपाय का तो फ़ायदा ही नहीं मिलता। अब दोस्तों जो उपाय मैं आपको बता रही हूँ उसे आप ज़रूर करिए। जिन लोगों को लगता है लंबे समय से उन्हें कोई तरक्की नहीं मिल रही है, जीवन में सिर्फ विघ्न बाधा आ रही है, उन्हें शिव जी का पूजन ज़रूर करना चाहिए। आप आपके पास यदि कुछ भी नहीं है तो केवल दो अगरबत्ती लें, और एक लोटा जल ले लें और एक समय बांध लें, जैसे कि सुबह सात बजे का समय, ना छः पचपन होना चाहिए ना सात पाँच होना चाहिए। जो समय पहले दिन बांधा उसी समय पे आप अपने घर के आसपास के मंदिर में चले जाएं। मंदिर जाना संभव ना हो तो अपने घर में ही केवल एक ही समय पे शिव जी को जल दें और वहाँ बैठ के शिव जी का पूजन करें। दोस्तों, यदि आपने भी कभी बहुत ही ज्ञानी व्यक्तियों जिन्होंने की साधना करी है, यदि आपने भी कभी उनसे मुलाकात करी होगी तो आपको पता पड़ा होगा एक विशेष समय पे जो व्यक्ति निरंतर पूजा करता है या प्रतिदिन पूजा पाठ करता है उसकी पूजा में नियम आने लगता है। और आप सबको पता है नियम क्या होता है, जो यम से बड़ा होता है। नियम हमारे कामों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। आप नियम बनाएं और इस नियम को कम से कम दोस्तों 43 डेज आप करके देख लीजिए। आप फिर देखेंगे यदि आपने अपनी पूरी इच्छा शक्ति के साथ और सही भाव से इस नियम को पूरा करा होगा तो भोलेनाथ आपकी ऐसी मदद करेंगे कि आप खुद मुझे आके ये बताएंगे कि इन दिनों से आपने जब कार्य शुरू करा तो पूरा साल आपको लाभ हुआ, पूरे साल भर में आपके जो काम नहीं बन रहे थे वो बनने लगे। तो दोस्तों, ये गारंटी के साथ करे जाने वाले कार्यों को आपको करना है। बाकी कुछ लोग हैं जो एक दो परसेंट हैं जो मुझसे पूछते रहते हैं हमारे ऊपर जादू टोना हुआ है, हम क्या करें। तो दोस्तों, वैसे तो आपको सबसे पहली बात ये जान लेनी चाहिए कि जादू टोना करना या किसी को भी अपने वश में कर लेना, नियंत्रित कर लेना बहुत आसान नहीं होता है। फिर भी यदि आपको ऐसा लगता है किसी ने आपको बांध दिया है, आपके कार्य नहीं हो रहे हैं, आप कुछ भी करने जाते हैं वो गलत ही होता है, तो इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा काम करने के लिए बोलूँगी। यदि आपको बहुत ज़्यादा बंधन महसूस होता है तो ऐसा कोई भी मंदिर जिसे आप लंबे समय से जाना चाहते थे, देखिए हम सब में से हम लोग अलग-अलग मंदिर जाना चाहते हैं, कोई वैष्णो देवी जाना चाहता है, कोई काशी धाम जाना चाहता है, कोई उज्जैन में महाकाल के दर्शन करना चाहता है। तो हमारे अंदर एक इच्छा होती है कि हम इस देवी या देवता के मंदिर चले जाएं। तो ऐसे में दोस्तों, जब हमारे जीवन में बंधन बहुत ज़्यादा हो तो हमें वहीं जाना चाहिए जो हमारे दिल के बहुत करीब हैं, क्योंकि वही हमें बंधन से निकालते हैं और बंधन से मुक्त भी कराते हैं। देखिए, उपाय नहीं है ये, या आपके जीवन को सुधारने की कुंजी है, चाबी है। जो लोग बहुत बड़े बंधन में हैं, जब वो ये काम करते हैं तो उनके जीवन के बंधन कौन खोलता है? स्वयं उनके देवता खोलते हैं। और जिस बंधन को देवता खोल सकते हैं उसे कोई भी नहीं बांध सकता। आपके जीवन में खुशियों का रास्ता बहुत आसान है। यदि आप विश्वास करते हैं, पूजा पाठ करते हैं तो किसी से डरे नहीं, सिर्फ अपने कर्मों को करें।
आशा करती हूँ वर्ष 2022 में आने वाली होली आपके जीवन में बड़ा बदलाव लेके आएगी, आपके जीवन में आपको सफलता दिलाएगी। और होलिका अष्टक में आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, अपने नियमित कार्यों को करें। कोई भी शुभ या नए कार्य इस समय पे आपको शुरू नहीं करने हैं, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया है। इसके अतिरिक्त इस समय पे जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको दूसरों के हित के कार्य करने हैं। निंदा, बुराई, भलाई, नेगेटिविटी से जितना आप बच सकते हैं हमेशा बच के रहें। न केवल होलिका अष्टक बल्कि हमेशा बच के रहें, क्योंकि आपके जो पुण्य कर्म हैं वो अपने आप इन कार्यों को करने से ख़त्म हो जाते हैं। बाकी यदि दोस्तों आपको इस वीडियो को देख के थोड़ी सी भी ये मोटिवेशन मिला है कि लाइफ में कुछ अच्छा करना है, आगे बढ़ना है, अपने जीवन को बदलना है, तो वीडियो को लाइक करना तो बनता है। और इसी प्रकार के सभी वीडियोस देखते रहने के लिए Neeta Vikram चैनल से ज़रूर जुड़े रहें, जिससे कि आपके जीवन में हमेशा तरक्की आए, आप हमेशा जीवन में आगे ही बढ़ते जाएं। और अभी से एडवांस में हैप्पी होली 2022, आप सभी को होली की शुभकामनाएं।